Hello everyone, welcome to Padho India. आज इस वीडियो में हम करेंगे पिटारा स्टोरी की बुक नंबर फोर की एक और नई स्टोरी। पेज नंबर तेरह पर है एक नई स्टोरी जिसका नाम है Tree Friend. आप भी पेज नंबर थर्टीन पर इस स्टोरी को निकाल लीजिए। Tree Friend का मतलब होता है पेड़ों का दोस्त। ये देखिए, यहाँ पर एक बच्चा है काकू और उसकी मम्मी है। काकू अपनी ड्राइंग कंपटीशन की तैयारी कर रहा है। उसकी मम्मी आती हैं और कहती हैं, मम्मी कहती है, Kaku you must sleep now. Kaku अब तुम्हें सो जाना चाहिए। It is almost eleven o'clock, ग्यारह बजने वाले हैं। ये देखिए घड़ी में भी रात के ग्यारह बजने वाले हैं। काकू, काकू कहता है, I am busy practising for an art competition. माँ मैं अपने आर्ट कंपटीशन की तैयारी कर रहा हूँ। मम्मी, मम्मी कहती हैं, माय गॉड, हे भगवान, you have wasted so much paper. Mummy कहती हैं कि हे भगवान, तुमने कितने पेपर ख़राब कर दिए हैं। यहाँ पर देखिए, ये काकू अपने ड्राइंग की प्रैक्टिस कर रहा है और इसके लिए इसने कितने सारे पेपर्स को यहाँ पर ख़राब करके फेंक दिया है। मम्मी इसी बात को देख करके नाराज़ होती हैं। देखें काकू क्या जवाब देता है। काकू, काकू कहता है, I am only practising, मैं केवल प्रैक्टिस कर रहा हूँ। I am trying to make a better picture, मैं कोशिश कर रहा हूँ कि एक अच्छी पिक्चर बना लूँ। मम्मी कहती हैं, remember to use both sides of the paper, ध्यान रखो कि पेपर के दोनों तरफ इस्तेमाल कर लो ड्राइंग बनाकर। This way we save trees and stop wastage, इस तरीके से हम पेड़ों को बचा सकते हैं और कागज़ की बर्बादी को भी रोक सकते हैं। पेड़ों की बर्बादी को इस तरह रोक सकते हैं क्योंकि कागज़ पेड़ों से ही बनता है। इसके बाद देखें काकू सोने चला जाता है। फिर क्या होता है, Kaku goes to bed and sleeps. Kaku bed पर जाकर के सो जाता है। He dreams about the drawing competition, और वह अपने ड्राइंग कंपटीशन के बारे में सपना देखता है। देखते हैं कि इस सपने में उसने क्या-क्या देखा। देखिए ये काकू बैठा हुआ है ड्राइंग कंपटीशन में सपने में, और यहाँ ये इसकी ड्राइंग शीट्स इससे दूर भागती जा रही हैं। यह देखकर काकू कहता है, what is this, यह क्या है? Why are these drawing sheets running away from me, ये ड्राइंग शीट्स मुझसे दूर क्यों भाग रही हैं? Why is this tree crying, और वहाँ पर एक पेड़ भी है जो रो क्यों रहा है? What is it saying to me, और यह मुझसे क्या कहना चाहता है? देखते हैं कि पेड़ उससे क्या कहता है।
ये रहा वो पेड़ जो काकू के सपने में आ रहा है और जो रो रहा है। अब यह पेड़ क्या कहता है? ट्री, पेड़ कहता है, do you know how papers are made? क्या तुम्हें पता है कि कागज़ किस तरह से बनते हैं? My branches and trunk are used to make paper. मेरी टहनियाँ और तने को काट करके कागज़ बनाया जाता है। So many trees are cut to make paper. कई सारे पेड़ों को काटा जाता है तब कागज़ बनता है। Last night you wasted so much paper. और लास्ट नाइट, पिछली रात को तुमने कितने सारे कागज़ खराब किए। Please please be more responsible. Please तुम समझदार बन जाओ ना। पेड़ आगे कुछ और भी कहता है। ट्री, पेड़ कहता है, दीज पेपर्स आर अपसेट. ये पेपर जो ये कागज़ हैं, ड्राइंग की शीट्स, ये उदास हैं। That is why they are running away from you. और इसीलिए वो तुमसे दूर भाग रही हैं, क्योंकि काकू ने कागज़ को बर्बाद किया था, इसलिए ये सारी ड्राइंग शीट्स भी उससे नाराज़ हैं और परेशान भी हैं। देखें अब काकू क्या कहता है। काकू को अपनी गलती का एहसास होता है और काकू कहता है, I am sorry for wasting paper. मैं माफ़ी मांगता हूँ कि मैंने कागज़ को ख़राब किया। I promise you I won't waste paper any more. और मैं अब तुमसे वादा करता हूँ कि आगे से मैं कागज़ को बर्बाद नहीं करूँगा। I will be careful in the future. और आगे मैं इस बात का ध्यान रखूँगा। And also spread the message in my school. और इस बात को मैं अपने स्कूल में भी सबको बताऊंगा। Let us be friends. चलो हम दोनों दोस्त बन जाते हैं। कौन दोस्त बन जाते हैं? काकू और पेड़। काकू कहता है, can I give you hug? क्या मैं तुमको गले लगा लूं? काकू हग्स द ट्री. काकू पेड़ को गले लगाता है। And all the papers are smiling. और अब सारे पेपर जो हैं मुस्कुराने लगते हैं। ये देखिए सारे पेपर्स मुस्कुरा रहे हैं। यहाँ पर काकू का सपना खत्म होता है। देखते हैं काकू जगता है। काकू वेक्स अप। काकू जग जाता है। ओह, इट वॉज अ ड्रीम। और जगने के बाद में कहता है, अरे यह तो एक सपना था। But I have learned an important lesson. लेकिन मैंने एक बहुत ज़रूरी सबक सीख लिया है। I will remember to be a tree friend. मैं याद रखूँगा कि मैं पेड़ का दोस्त बन के रहूँ। और फिर देखिए यहाँ इस चित्र में दिखाया है कि काकू और उसके क्लास के बच्चे स्कूल में पौधों को उगा रहे हैं। तो बच्चों कैसी लगी स्टोरी? बहुत अच्छी स्टोरी है। ऐसी ही और स्टोरीज़ को पढ़ने, सुनने और देखने के लिए हमारे चैनल Padho India को सब्सक्राइब ज़रूर करें।